मोहन सरकार ने कैबिनेट बैठक में कई अहम फैस्तों पर मोहर लगाई है। इस तोरां से मोहन यादर ने राम वनपत गमन के विकास की कार योचना चरणबद्ध तरीके से लागू करने के निर्देश दे दिये हैं। नहीं जो कि सरशिक्षा विभाग के भरती नियमों में बदलाव करते हुए सीधी भरती के निर्देश भी जारी किये हैं। देखिए ये खास खबर। चरणबद्ध तरीके से लागू किया जाएगा। प्रथम चरण में पत्थ के अयोध्या से चित्रकूर तक के विकास के लिए मद्धिप्रदेश और उत्तरप्रदेश सरकारों के द्वारा अपने अपने श्रित्र में गतिवी धियां संचालित की जाएगी। पांच विश से भरे जाने वाले पदों को अब सीधी भरती से भरा जा सकेगा। प्रदेश में जिन गावों में छोटी बसाहटों की आबादी 100 है। वहां भी अप्रदान मंत्री प्रदान मंत्री जन्मन योजना के अंतरगत मकान बनाने के लिए राशी दी जाएगी। मद्र पदेश में 284 केंद्रों की निर्मार का प्रस्ताव भारत सरकार को भेजा गया है। इसमें 25 केंद्रों की फिक्रित भारत सरकार दोरा मिल गई है। और इस मंत्री मंदल की फिक्रित के बाद इस पे तीजित काम चुरू होना है। विशेष पिछडी जनजाती बाहुल छेत्रों में सरक मेरमार के लिए भी प्रस्ताव लाया गया। प्रधान मंत्री गाम सरक ओजना के जो मापडन है उसके अंसार सरक बनाई जाएगी पिछडी विशेष जनजात्यों की 100 तकी जनसंख्या वाली गावों को भी पत्ती सरक से जोड़ा जाएगा। अभी तक प्रधान मंत्री सड़क ओजना धाई सो तकी जन संख्या को जोड़ने का रहा है लेकिन इसी ओजना के आजाने से प्रधान मंत्री जन्जमन से ये फायदा है कि तेज जलों के ऐसे पिशड़ी जन जाती छेत्रों में अब सो तकी भी जन संख्या है तो प्रधान मंत आगर मालवा में विधी महाविध्याले खुलने पर मोहन सरकार ने मंसूरी दे दी है यहां 30 नए पदों की स्विक्रती दी गई है इसके लिए अलग से भवन निर्मान किया जाएगा दो दशमलो एक नो करोड का खर्च कॉलेज भवन के निर्मान में आएगा वहें विद्यूत वितरन लाइसेंस में संशोधन किया गया है मौहासा में इस पर काम हो रहा है और इसके लिए 1678 एकर जमीन चिनहित की गई है ब्यूरो रिपोर्ट, MP News, फोपाल